हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू माई चैनल आज हम बात करने वाले हैं विराट कोली के बारे में उनकी जीवनी के बारे में विराट कोली का जो जन हुआ था वो 5 नवंबर 1988 में हुआ था दिल्ली में जो कि बारत में इस्तित है ये एक बल्लेवाज हैं और दाएं हाथ से खेलते हैं दाएं हाथ के बल्लेवाज हैं ये विराट कोली आधनिक क्रिकेट में सबसे ज़्यादा सफल बल्लेवाजों में से एक हैं जो अपनी आकरामक बल्लीवाजी के लिए जाने जाते हैं और ये एक मैधपुर्ण खिलाड़ी है भारत के लिए इन्होंने अपने करियर के दोरान बहुत सारे रिकॉर्ड बनाए है जैसा कि वंडे करियर की बात करें तो वंडे करियर में 8 अगस 2008 में इन्होंने डेब्यू किया था श्री लंका के खिलाफ और अभी तक इन्होंने और बाडियरी में बंडे के अंदर 274 मैच खेल चुके हैं जून 2023 तक और इसमें जो रन बनाए हैं 274 मैचों के अंदर 12898 रन बनाए हैं जो कि 57.32 के ऑ्टस से बने है इसमें जो शतक बनाए हैं वो 46 शतक बना चुके हैं यह और अर्थ शतक 64 बनाए हैं जिसमें इसमें इन मैचेज के अदर जो स्कोर बनाया है जो उच्थम स्कोर रहा है उनका वो 183 का रहा है अगर अब हम विश्व कप की बात करें तो विश्व कप में 2011, 2015, 2019 के अंदर ये उपस्तित थे जिसमें इन्होंने 26 मैच खेले हैं और उन 26 मैचों में 1030 रन बनाए हैं जो की 46.81 की एवरेज से बने हैं जिसमें 2 शतक हैं और 6 अर्ध शतक हैं और जो हाइए स्कोर रहा है इसमें मैचों के अंदर वो 107, 107 रन का रहा है अगर करियर की और बाते करें इनके तो 2011 के जो विश्व कप में जो टीम हमारे जो विश्व कप जीती थी उसका हिस्सा रहे हैं 2014-2016 में ICC T20 विश्व कप में ये क्या चुने गए हैं प्लेयर आफ दा टूनामेट चुने गए हैं 2018 में सबसे तेज 10 हजार रन बनाने वाले खिलाड़ी भी बने हैं इन्होंने सचिन तेंदूलकर के रिकॉर्ड को पीछे चोड़ा हैं 2017 से 2021 के बीच ये भारतिय टीम के कप्तान रहे हैं और कई सीरीस के अंदर इन्होंने जीत दिलाई है अगर आप इसी तरीके से और cricket player के बारे में या other players के बारे में other sports player के बारे में जानना चाहते हैं और चैनल को आपने अभी तक subscribe नहीं किया है तो subscribe बटन जरूर क्लिक कर लें